सो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। तो यार हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे पूछा है कुछ प्रॉब्लम होगा browse feature में व्यूज़ आता है तो। अब ये काफ़ी सारे लोगों की समस्या होती है। बेसिकली एक तरह की समस्या नहीं है, ये एक तरह का ट्रैफिक सोर्स है जो कि अक्सर कुछ नए या फिर पुराने चैनल्स में हमको देखने को मिलता है, जहां पर हम जब भी कोई अपनी नई यूट्यूब वीडियो को अपलोड करते हैं तो हमारी वीडियोस पर एकदम से काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आ जाते हैं और जब हम एनालिटिक्स में जाकर उसका ट्रैफिक सोर्स चेक करते हैं तो वहाँ पर हमें browse feature देखने को मिलता है। अब browse feature के नाम से काफ़ी सारे लोग कई बार कंफ्यूज भी हो जाते हैं और घबरा भी जाते हैं कि आखिर ये जो browse feature का ट्रैफिक सोर्स है ये आखिर हमें मिलता कहाँ से है, और यदि browse feature के थ्रू हमारी यूट्यूब वीडियोस पर ज़्यादा व्यूज़ आते हैं या हमारे चैनल पर ज़्यादा ट्रैफिक आता है तो क्या ये किसी भी तरह से हमारे यूट्यूब चैनल के लिए हानिकारक है, चाहे हमारा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो या फिर नॉन मोनेटाइज हो। तो आज की इस वीडियो में मैं जो है आप सभी लोगों को इस ट्रैफिक सोर्स के बारे में भी बताने वाला हूं और इससे आपके यूट्यूब चैनल पर क्या पॉजिटिव या निगेटिव फर्क पड़ते हैं उसके बारे में भी बताने वाला हूं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें सबसे पहले browse feature traffic source की, तो ये बेसिकली यूट्यूब का ही एक ट्रैफिक सोर्स है, जहां पर जब भी आप अपनी किसी भी यूट्यूब वीडियो को अपलोड करते हैं तो अपलोड करने के बाद जब यूट्यूब आपकी वीडियो को अपने हिसाब से अलग-अलग व्यूअर्स के मोबाइल फ़ोन में जैसे ही वो यूट्यूब ऐप को ओपन करते हैं तो होम स्क्रीन में या फिर और भी अलग-अलग टाइप से वेरियस तरीकों से यूट्यूब जब आपकी यूट्यूब वीडियो को खुद से सजेस्ट करता है लोगों को या खुद से लोगों को दिखाता है अलग-अलग तरीकों से, तो उन तरीकों से आपकी यूट्यूब वीडियो पर जो भी व्यूज़ आते हैं वो यहाँ पर browse feature के थ्रू काउंट होते हैं। इसके अलावा जो व्यूवर्स होते हैं जब वो यूट्यूब ऐप में काफ़ी सारी वीडियोज़ को देख रहे होते हैं या सर्च कर रहे होते हैं, काफ़ी सारी वीडियोज़ को देख रहे होते हैं या स्क्रॉल कर रहे होते हैं, उस वक्त भी यूट्यूब जो है वो आपकी यूट्यूब वीडियो को उनके यूट्यूब के होम पेज में सजेस्ट करता है। तो इस तरह से यूट्यूब जब काफ़ी तरीकों से आपकी वीडियो को अलग-अलग व्यूवर्स के थ्रू यहाँ पर रिकमेंड करता है या सजेस्ट करता है, अब ये किसी भी तरह से टोटली फिक्स्ड नहीं होता। हो सकता है जिन लोगों ने आपके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो उन लोगों तक आपकी वीडियो जा रही हो, या फिर हो सकता है आपके कंटेंट से रिलेटेड ही जो लोग कंटेंट बनाते हैं उन सभी लोगों के सब्सक्राइबर को आपकी यूट्यूब वीडियो यूट्यूब जो है वो यहाँ पर रेकमेंड कर रहा हो। अब यहाँ पर दोस्तों क्योंकि browse feature की सबसे बड़ी खासियत ये है कि जब भी आप अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड करते हैं, यूट्यूब वीडियो अपलोड करने के साथ ही आपकी वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज़ यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। भले ही आपकी वीडियो का क्लिक थ्रू रेट बहुत ज़्यादा अच्छा ना हो, भले ही आपकी वीडियो को लोग बहुत ज़्यादा ना भी देख रहे हों, उसके बावजूद भी आपकी यूट्यूब वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज़ देखने को मिलते हैं। और इन व्यूज़ की एक लिमिट भी होती है। मान लीजिए आपकी यूट्यूब चैनल पर एवरेज हज़ार बारह सौ व्यूज़ आ रहे हैं, तो अगेन जब आप अपनी न्यू वीडियो अपलोड करोगे तो आपको उस पर भी हज़ार से बारह सौ के बीच आपको व्यूज़ देखने को मिल जाएंगे। इससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन व्यूज़ आपकी वीडियो पर इतने बढ़ भी जाएंगे और इतना बढ़ने के बाद आप देखोगे कि वहां से आपकी यूट्यूब वीडियो पर जो व्यूज़ हैं वो एकदम से डिक्लाइन होने लगेंगे या फिर एकदम से आपकी वीडियो जो है वो वहाँ पर स्थिर होने लगेगी। उसके बाद आपको जो व्यूज़ है वो उतने ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे। सो इसी वजह से कई बार काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और घबरा भी जाते हैं कि आखिर ये जो browse feature का traffic source है, इसके थ्रू हमारी यूट्यूब वीडियो पर जो भी व्यूज़ आ रहे हैं क्या ये सही है कि नहीं है। अगर हमारा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है तो क्या उस पर फ़र्क पड़ेगा, या फिर अगर हमारा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो चुका है तो क्या इससे हमारे यूट्यूब चैनल पर किसी तरह का फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करूँ इसके निगेटिव के, तो ज़्यादा इसका निगेटिव नहीं है। निगेटिव इसका सिर्फ एक ही है कि यदि आप अपनी किसी भी वीडियो को अपलोड करते हैं और उसमें browse feature के थ्रू अच्छे खासे व्यूज़ आ जाते हैं, तो यदि आपकी यूट्यूब वीडियो का क्लिक थ्रू रेट और इम्प्रेशन अच्छा खासा रहता है, उस केस में तो आपकी वीडियो browse feature के थ्रू सजेस्टेड में भी जा सकती है, यूट्यूब सर्च में भी जा सकती है। लेकिन browse feature से व्यूज़ आने के कारण यदि आपकी वीडियो पर अच्छे खासे क्लिक थ्रू रेट नहीं रहते या फिर आपकी वीडियो के इंप्रेशन ज़्यादा लोगों तक नहीं जा रहे हैं या आपकी वीडियो को लोग एवरेज बहुत ही कम देख रहे हैं, तो इसी वजह से आपकी वीडियो जो है वो आगे ना तो सजेशन में जाएगी और ना ही यूट्यूब सर्च में जा पाएगी। जो भी आपके एवरेज व्यू आते हैं हज़ार, बारह सौ, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, उतने ही व्यूज़ आने के बाद आपकी जो वीडियो के व्यूज़ हैं वो एकदम से रुक से जाएंगे। तो इसका देखिए केवल यही निगेटिव इफेक्ट है। पॉजिटिव यही है कि आप जब भी अपनी कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे browse feature के तहत आपको अच्छे खासे व्यूज़ देखने को मिल जाएंगे। लेकिन इसका आपके यूट्यूब चैनल पर और कोई भी निगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ता, आपके मोनेटाइजेशन पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता। ये एक जेन्युइन traffic source है। वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.